हेई गाइज, विल्कम बैक टू माइ चैनल, मैं शोवी मी जैन अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्त ताइम है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्काइब कर दीजिए और अगर आप हमेशा की तरह मेरे चैनल को फॉलो करते हैं मेरे वीडियोज देखते हैं तो थाइक्यू सो-सो मजच आप देख सकते के मैं यहाप लेके आयू इस लुक का नाम आप सौफ्ट हाफ कट कृिस दे सकते हैं क्यूंकि यह बहुत सौफ्ट कलर पर है मैं जादा क giornर लेके नहीं आई और हाफ में से यह पुमने हैं ये look आप western, इंडो-western और इंडियन तीनो आउटविट के साथ आप ये look create कर सकते हैं अगर आप ये look create करते हैं तो प्लीज मुझे instagram पे tag कीजी उसका जो link है मैं description box में नीची दे दूँगी तो please guys आपको अगर मेरा वीडियो अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को subscribe पीजिए, like कीजिए और मेरे वीडियो को जाथ से यादा share कीजिए और अगर आपको कोई भी question है तो आप मुझे comment section पे पूछ सकते हैं उसका जवाब मैं जरूर देती हूँ और मैं दूँगी जरूर तो चलिए बीना time waste किये देखते हैं कि आज का ये look मैंने खैसे create किया है मैं यहाँ पे pons का moisturizer यूज करूँगी ये भी gel moisturizer है because मेरा combination skin है तो मेरे tea zone पे जो है वह बहुत जादा oily रहता है तो इसलिए summer है so इसके लिए मैं gel moisturizer use करूँगी आप pack का भी use कर सकते हैं aqua blast और moisturizer इसलिए जरूरी है आप always moisturizer use कीजिए everyday कहने का मतलब everyday आप use कीजिए और makeup से पहले भी आप मतलब जरूर use कीजिए क्योंकि उससे जो है moisturizer लगाने से और primer लगाने से makeup जो है अच्छे से blend होता है so इसके लिए आप moisturizer use कीजिए और everyday cleansing, toning और moisturizing ये जरूरी है तो इससे जो skin है वो अच्छी रहती है so मेरा moisturizer अच्छे से blend हो गया तो अभी मैं दो minute rest करूंगी और मैंने पहले toner लगा लिया था rose toner जो है मैं वो घर पे बनाती हूँ तो अभी मैं दो minute जड़ा rest करूंगी then मैं अपना makeup start करूंगी यहां पर मैं दो type का primer यूज करूंगी एक है pack का जो pore primer है और दूसरा है inside का तो यह है मेरा pack का primer pore primer मेरे थोड़े nose areas पे तो open pores है तो इसके लिए मैं pore primer यूज करूंगी प्रोर पर मैं यूज करने से जो है वो pores जो आपका है वो थोड़ा से minimize हो जाता है पुरा cover करना बहुत तफ होता है उसके लिए और भी concealer वगरा यह वह चाहिए होता है बट नॉर्मल जो होता है पोर पर में यूज करने से थोड़ा बहुत minimize हो जाती है और दूसरा जो है वह है normal sorry primer तो यह मैं जो अपने नॉर्मल जो pores area छोड़के जो पूरे face पर हो मैं यूज कर लूँगी इस तरीके से यह देखिए इस तरीके से मैं अपने पूरे neck को cover करते हुए पूरा primer में लगा दूँगी दन इसको दो मिनिट मैं set करूँगी और फिर उसके बाद मैं अपना करेक्टर करूँगी red करेक्टर क्राइलन का इसका जो शीट नंबर है I think 288 है मैं description box पर सब दे दूँगी मैं जहां पर भी मेरे थोड़े patches है like a dark circle या red spot जैसा या patches वगएरा है pigmentation है तो वहां पर मैं red करेक्टर यूज करूँगी इस तरह किसे करेक्टर और concealer एक ही काम करता है बट दोनों का यूज करने का तरीका अलग होता है और cover up जो है वह अच्छे से करता है करेक्टर के बाद अगर आप foundation और concealer करेंगी तो पूरा जो आपका जो spots या pigmentation है वह पूरा ढग जाता है यह red करेक्टर या orange करेक्टर भी आप बोल सकते हैं यह क्राइलान का है तो इस तरह किसे मैं जहां पर भी मेरे थोड़े पैचेस वगेरा है pigmentation है वहाँ पर मैं लगा लूँगी एंदान में एक blender की मदद से उसको मैं थोड़ सा blend ब्लेंड करूंगी blender भी मैंने आपको बताया था कि पहले कैसी यूज़ करते हैं blender को आप गीला कर लीजिए उसके बाद उसको पूरा निचोड लीजिए और फिर उसको आप डाबिंग पूजिशन पर आप उसको ब्लेंड ब्लेंड करिए तो इस तरह किसे मैं पूरा ब्ले ड्रेड हो गया है बट नहीं यह पूरा सेट अप हो जाएगा फांडिशन लगाने के बाद मैं यहां पर आज दो फांडिशन यूज़ नहीं करूंगी यहां पर मैं एक ही फांडिशन लगाऊंगी इसका शेट नमर आइथिंक गोल्डेन 312 वह भी मैं जो भी है सब मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक आपको मैं सॉरी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इंचन कर दूंगी इस तरह किसे मैं लगा के और वापस उसको मैं एक ब्लेंडर के मदद से मैं ब्लेंड-ब्लेंड कर दूंगी फांडिशन जो है आप आपकों के उपर भी लगा सकते हैं और कंसीलर से भी आप जो उपर है बीस बना के और आई मेक अप कर सकते हैं बट मैं पहले फांडिशन थोड़ा सा लगाऊंगी कि मैंने आखों को पर भी बहुत जाधा मतब डाक सरकुल ऐसा थे तो मैं इसके लिए करेक्टर यूज किया था और फिर उसके बाद जो है एक कंसीलर लगाऊंगी जो हालाइटिंग कंसीलर है मतब मेरे मेरे स्किन टोन से जो है दो शेट लाइटर है तो इस तरीके से में पहले आपने जो फांडिशन उसको मैं अच्छे से ब्लेंड ब्लेंड कर लूँगी और मैंने आपको पहले भी बताया है कि फांडिशन जो है कोई भी चीज है डैबिंग पोजिशन पे ही जाता है फेस पे थोड़ा सा और भी मुझे असल लगा कि थोड़ा कवर कम हुआ नेक एरिया पे और थोड़ा आइस के उपर और गाल पर कुछ जगे पर फिलाल भूद जैसा लग रहा है यह देखिए मैं थोड़ा सा गले पर लूँगी सॉरी और फिर मैं इस तरीके से उसको वापस ब्लेंड ब्लेंड कर दूँगी यह देखिए इस तरीके से मैं ब्लेंड ब्लेंड कर दूँगी कि मुझी जा मतब क्रैक नहीं हुए मतब बहुत सारे लोग बोलते हैं कि माउट एरिया स्माइल लाइन जिसको बोलते हैं यह आखों के ऊपर क्रीज लाइन पढ़ जाता है आखों के नीचे जो है इसलिए होता है कि आप स्कीन प्रिपरिशन जो है जैसे टोनिंग करना या मॉस्ट्रइजर लगाना प्राइमर लगाना यह आप अच्छे से नहीं करते इसलिए होता है अभी मैं कंसीलर करूंगी यह normal concealer है मेरे skin tone के matching के हिसाब से faces Canada इसका shade number medium 02 I think और उसको मैं इस तरह के से लेके actually वो खतम हो गया थोड़ा सा है तो मैंने सोचा वेस्ट क्यों करना so इस तरह के से मैं उसको लगा लूँगी जहां जहां पर ऐसा लग रहा है कि black patches है तुझे पता नहीं वहाँ पर मेरे गाल पर क्या हो गया है चीक पर ऐसा लग रहा है या सच में कुछ है I don't know देखते हैं अंडर आई इस तरह की से लगा के और फिर मैं उसको वापस dabbing position पर उसको blend कर लूँगी आज मैं contour पर cream contour नहीं करूँगी मेरे ख्याको के उपर भी थोड़ा समय अपना जो concealer है वो भी करूँगी क्योंकि वो skin tone पर मैच होना चाहिए इस तरह के से पूरा जो face है वो एक जैसे मैट tone पर कर लूँगी यह देखिए इस तरह के से पूरा कर लूँगी यह हो गया आप देख सकते हैं फुल cover एक जैसा लग रहा है आखों के उपर क्या और आखों के नीची क्या तो इस तरह के से आप base बना लीजिए अगर आपको full makeup करना है उसके बाद मैं अपने base को set करूँगी loose powder से क्रालोन का है यह यह देखिए इसका shade number है TL14 यह देखिए यह white भी नहीं है और pink भी नहीं है यह सब skin tone पे जाता है तो ऐसा मैं एक puff लूँगी और वो puff की मदद से मैं पूरे अपने face को कर लूँगी इस तरह के से आप देख सकते हैं मैं अपने powder कर लूँगी under eye की नीचे खास करके करूँगी क्योंकि वहाँ पे सलब सल ज्यादा line गिरती है और आखों के उपर भी यह देखिए इस तरह के से आप powder से कर लीजिए पूरा set कर लीजिए बस आपका जो base है वो cake ही नहीं होना चाहिए तो इस तरह के से आप कर लीजिए आप कोई भी loose powder यूज़ कर सकते हैं आपके पास जो available है और अगर आप नया खरीद रहे हैं तो crylon कर लीजिए बहुत अच्छा है वो आज कल professional पे भी यह बहुत ज़्यादा use हो रहा है affordable price में है यह तो अब देख सकते हैं कि मैंने किस तरह के से अपने base को जो ऐसे fix कर लिया इस तरह की से आप कर लीजी फिर उसके बाद मैं अपना eyebrow करूंगी color bar का है यह देखिए color bar chest nut यह की shade आता है color bar का और यह मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है यह देखिए पहले मैं नीचे से line करूंगी and then बहुत हलके हाथ से इसे पता नहीं चलना चाहिए यह देखिए आप देख सकते कि मैं आरे पर पर कितना gap है और इस तरीके से उपर और नीचे line करूंगी और फिर उसको मैं हलके हाथ से fill up करूंगी बहुत ज़्यादा dark कर तरीके से गिसना नहीं है और सामने सुझे है वो always हलका मतलब light होना चाहिए इसा पूरा दिखना नहीं चाहिए आप अभी दोनों में difference देख सकते हैं यह देखिए अब देख सकते कि कैसा पूरा change हो गया इसके लिए मैं हमेशा बोलती हूँ कि eyebrow करना बहुत ज़रूरी होता है चाहिए आपका कितना भी अच्छा eyebrow हो और सेम तरीके से मैं दूसरा side भी eyebrow कर लूँगी यह देखिए यह मैंने eyebrow कर लिया इस तरीके से यह मैं कर लूँगी आप देख लीजिए थोड़ा सा जो लास्ट का है outer corner वो ठीक टाक है के नहीं लाइन नहीं गिर नीचे यह थोड़ा सा कर है तो आप clean कर लीजिए इस तरीके से मैं कर लूँगी अभी मैं contour कर लूँगी यह white and white का palette है contour palette इस तरीके से मैं मूँ को करूँगी और एक line just जहां पर मेरा कान बाल खतम होता है और वहां से लेके आप देख सकते मैं किस तरीके से कर रही हूँ यह jaw line यह देखिए lip के पास पूरा नहीं आना है lip से दो उंगली छोड़के ऐसा हाथ रखेंगे तो दो उंगली उसका gap रहेगा तो इस तरीके से आप contour कर लेजी यह देखिए नीचे भी jaw line पे मैं थोड़ा सा contour कर लूँगी और मेरा forehead पे भी थोड़ा सा कर लूँगी एक्चिली क्रीम contour जो है बहुत ज़ादा sharpness देता है और अच्छे से पता चलता है बट मुझे आज नहीं करना था बहुत हलके से मैंने दिया है यह देखिए जितना bronzer पे हुआ होतना है bronzer means जो contour का powder होता है यह देखिए अभी मैं नाक पे कर रहे हूँ आप यह new trick है आप ज़रा ध्यान दीजिए नाक पे इस तरह के से करके और फिर जो है वो contour फिर मैं जो उपर उसका side है आपर side है वो मैं अपने eyebrow के साथ match कर दूँगी इसके साथ fix कर दूँगी यह देखिए ऐसे करके मैंने eyebrow के साथ उसको match कर दूँगी इस तरह के से मैं eyebrow के साथ उसको match कर दूँगी तभी आप देख सकते है कि मेरे eyebrow से लेके नाक नीची तक एक दम नाक का एक sharp ने यह होता है बहुत जादा अच्छा अभी मैं अपना eyeshadow start करूँगी टेलन सी का catrina palette लूँगी मैं सॉरी इसको मैंने आज रेडी भी करके नहीं रखा खोल के सॉरी यह देखिए इस तरीके से लूँगी और उसके बाद एक जो pencil brush लूँगी मैं small pencil brush और एक brown shade है उसमें जो मैं brown shade लूँगी sorry brown shade नहीं पहले मैं जो है वो एक हलका सा उपर जो है peach color का जो एक है वो एक पुरा eyebrow से लेके पुरा एक उपर का एक normal सा base मैं बना लूँगी हलका color का इस तरीके से लेके खाली उपर दूँगी और नीचे जो उसी का brush में होगा और वही में नीचे ऐसे थोड़ा हलका बहुत कर लूँगी नाचुरल सा base इस तरीके से मैं उसको कर लूँगी यह आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं कर रहे हूं एक flat brush के मदद से इस तरीके से मैं करूंगी और उसके बाद मैं लूँगी एक pencil brush एक मैं लूँगी pencil brush यह थोड़ा मतब मीडियम साइस का pencil brush है अभी मैं लूँगी एक brown shade और एक हलका सा उससे light वाला brown shade जो dark brown का shade है जो मैंने आपको बता है वो है symbol वो में जो अपना line है crease line पे आप देख सकते है crease line देने की कोशिश करूंगी और उससे पहले जो मैंने peach color का shade लिया था वो है blessing हलका सा जो मेरा crease line है उसको मैं डाक करूंगी क्यूंकि मैं आज half cut crease बनाने वाली हो तो crease line है वो मैं थोड़ा ज़ादा डाक करूंगी आप देख सकते है कि मैं किस तरीके से उसको line देके crease line को मैंने कर लिया यह जो मैं है इसका जो shade number है वो है sorry मैं तब name है symbol और फिर मैं जो है आप देख सकते हैं ऐसे इस तरीके से दूसरा भी मैं crease line देने की कोशिश करूंगी dark brown के मदद से आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं दे रही हूं यह देखिए पैंसिल ब्रश की मदद से मैं करूंगी क्योंकि यहां पर जागर मैं क्या बहुत जादा मुझे कट करना पड़ता कंसिलर से तो इसके लिए मैं पैंसिल ब्रश से कर रही हूं कि थोड़ा बहुत अच्छे से वह दिखे और मुझे बहुत जादा कट भी ना करना पड़े इस तरीके से मैं लूँगी वही अपना dark brown शेट सिंबल यह देखिए इस तरीके से मैं थोड़ा बहुत करूंगी और उपर की तरब थोड़ा हलका ब्लेंड करने की मैं कोशिश करूंगी और बीच में जो है वह जादा dark दिखे और यह जो है मैं curve style नहीं कर रही हूं तो यह मैं जो है c style पे करने की ट्राइ कर रही हूं I don't know हुआ के नहीं आप लोग बता ना अगर हुआ है तो कि देखिए मैं थोड़ा अंदर की तरब डाक डाक करूंगी क्योंकि मुझे करना है तो जो आउटर साइड है वहाँ पर डाक होगा और अंदर के साइड जो सिमर शेड है लाइटर शेड है वह यूज होगा तो ये देखिए मैं नॉर्मल ब्रश लूंगी और उसको अपर साइड के तरब से यूज करूँगी जाधा upper side मतलब वो बीच में से नहीं लूँगी मैं crease line में से जाधा नहीं लूँगी थोड़ा बहुत upper side sharp line ना लगे जाथ के BUT crease line पे बहुत जाधा अच्छा दिखे ये दिखे मैंने उपर सेट ब्रेंड किया AND THAN वापस मैं जो brown करर Open shade से देखिए कि मैं दोँगी आए कि अब ही में और एक पैलट लोंगी है कि तुन हमें किके फिलाल हमें बाद दोंगी फिलाल में क्रीच करूंगी यह थी थोड़ा सव अमने लगा लोंगी और इस त्रीके से ड्रॉ कर लोंगी क्रीज लाइण क्योंकि मुझे पूरा क्रीज लाइन नहीं लेना है यह देखिए एक च्छ स्क रिचलेन के नीचे से और अगर आपको और भी अच्छे से जानना के क्रीज्व लाइन कैसे करते तो आपने- माइलीट की उपर जो लाशिश लाइन पे है वहाँ पे थोड़ा सा कंसीलर लगाई है और उपर की तरफ देखिए तो जहां पे आपका आख खुलेगा और एक लाइन आएगी तो वह आपका क्रीज लाइन बन जाएगा मैंने भी यह किया था पर्ट मेरा क्रीज लाइन जो है क्ताइन पैलेट में से वाइट वाला था जो यह था वाइट वाला कलर वो मैने इसके ऊपर बेक किया है कंसिलर को सेट करने केलिए पाउडर को कि बहुत जादा वाइट है तो वो बहुत जादा अच्छा मतब लग रहा था तो इसके लिए मैंने वो यूज किया कंसिलर को सेट करने के लिए स्मॉल फ्लैट ब्रश के मदद से मैंने किया आप देख सकते हैं आप ऐसे भी करके उपर कुछ हलका सा एक शिमर शेड या स्पार्कल लगा लीजिए तो भी बहुत अच्छा दिखेगा मैं वैसे लगाने वाली हूं बट थोड़ा और उसको टच देंगे यह देखिए यह देखिए अभी मैं आप देख सकते हैं किस तरी के से फाइन लाइन कर रही हूं क्रीज को यह देखिए तो आपने देखा किस तरी के से वह अच्छा लग रहा है कि यह देखिए मुझे ऐसा लग रहा है आउटर साइट पर जो है वह ब्राउन थोड़ा और मतलब डार्क होना चाहिए अच्छली मुझे ब्रशिश नहीं मिलते हैं इतने सारे ब्रशिश हैं मुझे ढूनना पड़ता है सॉरी इस चीज़ के लिए अभी मैं जो दूसरा शेड है वह लूँगी विंग बट मैंने यह देखा कि बहुत हलके से लगाया और फिर मैंने देखा कि अरी यह तो मतलब दोनों कलर लगभग मिक्स हो रहा है तो इसके लिए मैंने उसको जादा नहीं किया पहले मैंने सोच जाटा वह नहीं हो इसके लिए मैंने चेंज कर दिया तुरण उसके बाद मैंने क्या लिया एक शिमर शेड था कनेक्ट ये देखिए एक शिमर शेट था जो मैंने ले लिया उसके उपर वाइट की उपर भी लगा सकती थी बट मैंने थोड़ा सा वुइंग वाला जो कलर है वो थोड़ा सा एड किया अंड देन मैं तुरंद उसको शिमर येंजमर कलर से पना वहां आज़ल करती है ये दिखी कर वह नहीं हो रहा था हाथ से तौ मैंने पंगवत्ण बरसे मेंेच나म कॉर्णर कॉर्णर से लेका ओर आच्छे शाल से उसको मैंने चिंआ नंश है वह मैंने कर दिया आपको ऐसा लग रहा है कि आउटर कॉर्णर जो और डार्क होना चाहिए आक्चिली सच है जो डार्क होना चाहिए पर इस पैलेट भी इससे ज़्यादा डार्क ब्राउन है नहीं तो जो था मैंने वही यूज़ किया मैंने सोचा था कि मैं एक पैलेट से आपको दिखाऊंगी कि शायद हो जाए बट सौरी नहीं हो रहा है एक पैलेट से इस palette पे जो symbol है brown है वो इतना ही है उसके बाद मैं दूसरा palette यूज़ करूँगी जैकलेन हिल का palette यूज़ करूँगी उसमें से जो brown shade है dark brown और थोड़ा सा black को मैं mix करूँगी अगर मैं three time brush में brown ले रही हूँ ये देखिए तो उसके साथ मैं one time black यूज़ करूँगी तो उसको ज़्यादा dark दिखाने के लिए तो आपको मैंने दिखा दिया ये देखिए मैंने brown और black को mix किया and then मैंने outer corner पे जो है उसको ज़्यादा dark किया तब जाके वो अच्छा लग रहा था तो इस तरीके से मैं एक curve देने की कोशिश करूँगी ये देखिए थोड़ा सा point निकल किया तो मुझे point नहीं निकलना है मैं try किया ये देखिए और ये जो brush है मैं pencil brush जी ही जादा किया flat brush का लिए मैंने shimmer के लिए use किया क्योंकि pencil brush जो है वो बहुत fine आपको touch देता है तो आपको बहुत जादा मैनत नहीं करने पड़ती है crease के लिए ये just मैंने खाली अभी shimmer के उपर just एक clean brush लिया इसके पर कोई भी product नहीं है और उसको just मैंने दोनों को blend blend कर दिया कि दोनों एकदम cut cut नहीं लगे मतलब divide divide नहीं लगे mix लगे shadow का ये ही खासियत होती है कि आपका shadow जो है वो हमेशा blending प्रॉपर लगे यहाँ पे जो है मैंने swiss beauty का liquid shadow लूँगी ये like glitter type बट वो जो है थोड़ा सा गीला है ये मेरा shade I think 0-2 और या 0-3 confused हो मैं description box पे आपका मैं mention कर दूँगी मैं इसको इस तरही किसे लूँगी हाथ में अपने fingers पे बहुत lightly लूँगी और इस तरही किसे उसको dab करके और ये देखिए just shimmer shade की उपर मैं इस तरही किसे लगा लूँगी actually shimmer shade भी अच्छा लग रहा था बट मुझे थोड़ा कुछ और मतलब अच्छे से try करना था जो थोड़ा sparkling लगे तो इसके लिए मैंने सुचा कि इसको इसके उपर try करके देखते कैसा लगा और कैसा लगता है और बहुत अच्छा लगा मेरा experience और मेरा try करना अच्छा साबित हुआ कहने का मतलब ये देखिए इस तरह किसे आप लगा लीजिए ये भी मैंने बहुत दिनों से लेके रखा था मैं try करूंगी try करूंगी करके हुआ ने इसके लिए मैंने आज सोचा के आज करे लेते हैं ये थोड़ा सा white base पे है तो इसके लिए मैंने पहले जो pink shimmer था वो लगाया और फिर उसके उपर जो वो shadow था I mean glitter type liquid वो मैंने कर दिया अब ये मैं जो है liner यूज़ करूंगी अपना लैक में का liquid liner हाथ पैसा थोड़ा सा लूँगी और एक liner brush लूँगी और एकदम lash line से liner लगाऊंगी नहीं भी लगाएंगी तो भी चलेगा बट मैं इसके लिए लगा रही हूँ क्योंकि अगर बाद में जब मैं lashes लगाऊंगी और lashes लगाती हूँ तो ऐसा मुझे लगता है कि कुछ तो अजीब हो रहा है मतब अजीब लग रहा है तो यह जो मैं लगा रही हूँ यह सब lashes पे ढग जाएंगे जब मैं lashes लगाऊंगी तो ढग जाएंगे आप अगर नहीं भी लगाएंगे तो भी चलेगा बट मैं लगा लेती हूँ क्योंकि मुझे वो gap या वो fine नहीं चाहिए जो lashes लगाने के बाद थोड़ा बहुत दिखता है जो waterline पे जो दिखता है वो gap पूरा हो जाता है यह देखिए बहुत हलके हाथ से मैं इस तरह किसे lash line पे लगा लूँगी अभी आप देख सकते के मेरा जो shadow है वो अच्छा लग रहा है अब मैं लूँगी अपना इन्वाइबी का काजल यह देखिए इस तरह किसे मैं लगा लूँगी इस तरह किसे मैं लगा लूँगी अपर और अपर lash line लोवर lash line अच्छे से corner पे अच्छे से मैं करूँगी और इस तरह किसे मैं लगा लूँगी मैं ज्यादा वीडियो को कट करके नहीं दिखाती हूं थोड़ा लंबा होता है कि आप लोग को पता चले और आप अच्छे से सीख सके सो इसके लिए मैं बहुत ज्यादा वीडियो को कट नहीं करती हूं नीचे बहुत ही थोड़ा सा मैंने लगाया मतलब नॉर्मल ही लगाया उसको ज्यादा मतलब गिस गिस के नीचे तक नहीं किया अब मैं बापस अपना डिलंसी का ज है वह लोंगी और जो दूसरा वाला शेट था जो मैंने Use नहीं किया था विंग वाला विंग जो उसका नेम है क्यूंकि मैंने आपको बताः और भर मैच हो रहा था तो मैंने उसको skip कर दिया, तो वो color मैं लूँगी, और अपने काजल के साथ उसको smudge कर दूँगी, आप देख सकते हैं, मैंने दिखाया, मैंने आपको, कैसा difference आया, आखों पे, एक smoky effect आया, मुझे आखों के नीचे जादा smoky effect जो होता है, वो देने मुझे जादा पसंद है, मैं वैसे नीच से liner लगा के, मूटा सा काजल लगा के, liner लगा के, कैसे उसको bold दिखते हैं, वो भी आप बता सकते हैं मुझे, तो आप इस तरीके से blend कर लीजिए, और फिर जो है, और फिर जो है, यह देख सकते हैं, आप, अभी मैंने कर लिया, अभी मैं अपना eyelashes को कर ल करूंगी, आप लाशिश को कल करूंगी मैं, और फिर जो है, मैं थोड़ा सा मस्करा लगाऊंगी, और आप लाशिश लगा लोगी, यहाँ पर मैंने लाशिश जो भी जो यूज किया है, वो गोर्जियो का है, वो भी मैं दिस्क्रिप्शिन बॉक्स पर मैं मैं में चिन कर दूंगी, जो भी प्रोड़क्ट मैंने यूज किया है, तो यह देखिए, मैं थोड़ा सा मस्करा लगा लूँगी, यह मेरा मेबलीन का है, यह वाटर प्रूफ वाला नहीं है, यह वाशिबल है, थोड़ा सा लगाऊंगी, क्योंकि मुझे लाशिश लगाना है, फिर लाशिश लगान तो यह देखिए, यह मेरा हो गया, लाशिश लगाना, अभी मैं क्या करूँगी, जो एक नियॉन शेड है, आइधिंग वो शेड का नाम है, सौक, हाँ, आइधिंग शौक नाम है उसका, नियॉन कलर का एक है, ग्रिनिश्ट और यूलो मिक्स किया हुआ, तो वो जो है, मैं उसको ऐसे, इनर कॉर्णर पे मैं लगाऊंगी, और मैं उसको जो है, हाइलाइटिंग नहीं करूँगी, या भी आज मैं जो हाइलाइटिंग कर र यूँ, स्पार्कलिंग कोई भी मैं चीज यूज नहीं करूँगी, तो इस तरीके से मैं उसको लगा लूँगी, और मैं लोवर लेश को अच्छे से, फिर मैं मस्करा कर लूँगी, आप देख सकते कि मेरे लोग कितना चेंज हो गया, यह देखिए, इस तरीके से, मैं लगा लूँगी हलके हाथ से, थोड़ा सा, फिर उसके बाद मैं अपना लिप स्टार्ट करूँगी, तो यहाँ पर मैंने दोनों पीच शेड़ी ट्राइ किया है, एक डाक पीच है और एक लाइट पीच है, मैं सिस्तर किसे स्माइल करूँगी और जस्ट चीक बून के नीचे मैं उसको डैप डैप करके लगा लूँगी, यह देखिए इस तरह के से डैबिंग पोजीशन पर मैं लगा लूँगी, और देन मैं क्या करूँगी, हाइलेटर लगाँगी मिस क्लेयर का, है कि इस पर गोल्डेन और होलई दोना मिक्स है तो मैं एक हालेटर ब्रष लूँगी और उसको अपने जो फेस है छीग पूंत के पॉइंट पे वहां पर मैं हायलाइट कर लूँगी, नोस पे कर लूँगी, लिप पे कर लूँगी, चीन पे कर लूँगी और ब्राव बोन पे भी कर लूँगी तो जब मैं नोस पे करूँगी अब देख सकते हैं थोड़ा सा अपर साइड जाओंगी क्योंकि वो जादा गॉर्जिस दिखता है यह देखे, इस तरीके से आज मैं आइबरो के आपर साइड पी नहीं करूँगी यह देखे, क्योंकि ब्लशर मैंने बहुत जादा डार्क या डार्क नहीं लगाया है तो इसके लिए मैं ब्लशर थोड़ा लाइट लगा है तो इसकले मां हाइलाइटर अच्छे से करूंगी इन दीखिए इस तरह के से इसको आप कर लिजिए एंड जो है अपना ब्राव बॉन कर लिजिए पतला सा एक फ्लैट स्मॉल फ्लैर प्लश रीजी थोड़ा सा जो छूटा सा हो यह तरीके से मैं कर लूँगी यह होगे मेरा ब्रावन हाइलाइट कि मैं एक्शली बिफॉर का फॉटो नहीं लिया मुझे एक्शली बिफॉर का फॉटो लेना था बट मैं भूल गई बट आप देख सकते हैं कि जो मैं पहले कैसी दिख रही थी और पूरा मेक अप होने के बाद मैं किस तरह किसे आपकी सामने दिर्दिर्य मत्तब चींज हो गई तो इस तरह के से हाइलाइट कर लीजी और फिर मैं अपना लेप चालो करूंगी लिप पे जो मैंने आपको बताया था कि मैं लिप हमेशा थोड़ा उपर से उठा के मैं उसको ड्रॉइंग करती हूँ क्योंकि मुझे वह ज्यादा अच्छा लगते मेरा उपर इसके लिए और मैं यहाँ पर नूडी यूज करूंगी तो मैं नूड पिंक कलर का लेपस्टिक यूज करूंगी और फिर आज एक ट्रिक भी मैं आपको दिखाऊंगी कि उसके उपर स्पार्कल कैसे करते हैं तो फिलाल मैं अभी लिप लाइनर ले रही हूँ मेरा यह यूनिक स्टाइल का है इसका भी शेड नमबर में मैंशन कर दूंगी यह देखिए इस तरह किसे ड्रॉ कर लिजी आपको मैंने पहले भी बताए कि आपका लिप कितना भी अच्छा हो थोड़ा सा आप लिप लाइन कर लिजी क्योंकि उससे जो है लिप्स्टिक नहीं होता है इसके लिए लिप लाइन करना बहुत ज़रूरी है आप अभी मेरे आँखों पर ध्यान दे सकते हैं कि कितना अच्छा लग रहा है तो यह दिखिए नीचे से भी अच्छे से ड्रॉ कर लूँगी यह रहा है यह थोड़ा से मैं अच्छे से ड्रॉ कर लूँगी एंदें जू है फिर मैं अपने लिप्स्टिक अप्लाई कर लूँगी यह देखिए मैं में ब्लेट का लिप्स्टिक यूज़ कर रही हूं यह रहा अब देख सकते कितना मतब पेंकेश्ट कलर है बहुत जादा लाइट है अब मैं क्या करूंगी एक ट्रिक दिखाऊंगी मैं आपको जो मेरा शैड़ो पैलेट है उसमें से जो स्पार्कलिंग वाला है यह देखिए उपर एक मल्टी कलर जैसा स्पार्कलिंग है वो मैं थोड़ा सा लूँगी और बीच में आप देख सकते कि तुरन चेंज हो गया आप तो बीच में थोड़ा सा उसको इसे डैक डाप करके पुरे लिपदेने खाली बीच में इसतरी किसे थोड़ा सा डायब करके वह लगा दूंगी और कॉर् tapping पर ज्सा लग रहे ह कि थोड़ा। मत्लब चलीख तो उसको लिपस्टिक से वांपर कवर कर दूंगी थोड़ा सा लिप्स्टिक में कॉर्णर पर लगाऊंगे मैंने बोला मुझे कॉर्णर पर नहीं चाहिए जिस्ट मिडल पोजिशिन पर चाहिए मतलब सबस्पार्कल लगीगा बट ट्रिक यह है अभी मैं अपना किस ब्यूटी से जो है अपना मेकप फिक्स कर लूँगी यह देखिए इस तरह से मैंने अपना मेकप फिक्स कर लिया थोड़ा से उसको सुखाना पड़ेगा आप देख सकते कि मेरे फीस कितना हाइलाइट कर नाच्रल ररागquito रग रा यह देखिए मेरा लुक अब यह प्रिस मेकप ट्राय कीजिया और मुझे ट्याइक कीजिय यह रहा बस्तिते मेरा कुछ फोटे यह देखिए कुछ फोटोस मेरे अंप अच्छा लुक लग राहा है है नाच्रल लुक रख रहा है तो चलिए मिलते हैं तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो पे बाई